आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, आज की हमारी इस वीडियो में हमसे बोला है कि find the value of k। हमें के की वैल्यू फाइंड करनी है if area of the triangle is four square units and vertices are two comma zero, zero comma four and zero comma k। ठीक है, तो हमें क्या फाइंड करना है, वैल्यू ऑफ के फाइंड करनी है। ठीक है, तो फॉर एग्जाम्पल ये हमारा ट्रायंगल है, ठीक है, और ये इसका मान लो ये पी क्यू आर ट्रायंगल है हमारा। vertices क्या दिए हैं हमें इसके, two comma zero, two comma zero, zero comma four and zero comma k। ठीक है, अब क्या बोला है यहाँ पे, एरिया दिया हुआ है हमें फोर स्क्वायर यूनिट्स, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल हमें गिवन है फोर स्क्वायर यूनिट्स। ठीक है, फोर स्क्वायर यूनिट्स। अब हमें पता है एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है। एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है जिसके vertices x one y one, x two y two और एक्स थ्री वाई थ्री हैं, तो हम उसको कैसे लिख सकते हैं, half of this will be x one y one one, x two y two one, x three y three and one. ठीक है, अब अगर यहाँ पे हम एक्स वन वाई वन को देखें तो यहाँ पे अगर वैल्यूज पुट करते हैं हम तो क्या आएगा, this will be half of x one y one को रिप्लेस करो किससे, एक्स वन वाई वन हमारा two comma zero one, x two y two क्या हो जाएगा हमारा जीरो फोर वन और ये क्या हो जाएगा हमारा जीरो के वन। ठीक है, अब ये किसके इक्वल है, हमारा एरिया गिवन है हमें फोर स्क्वायर यूनिट्स के। ठीक है, फोर स्क्वायर यूनिट्स। अब यहाँ से अगर हम इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करें तो यहाँ से हमारा ये क्या आ जाएगा, this will be equals to, अगर मान लो इस टू को हम इस साइड ले आएंगे तो यहाँ पे ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, two into four will be eight, और इसको अगर हम यहाँ पे एक्सपेंड करते हैं अलोंग कॉलम वन के, क्योंकि यहाँ पे इन दोनों कॉलम में इसकी सेकेंड और थर्ड वैल्यू क्या है, जीरो है, तो इसके अलोंग एक्सपेंड करना ज़्यादा ईजी होगा। तो इस डिटर्मिनेंट को हम कॉलम वन के अलोंग एक्सपेंड करेंगे तो हमारा क्या आएगा, this will be equals to two into, ये क्या होगा, four into one will be four minus k into one will be k। ठीक है, और सारी वैल्यूज बाकी वैल्यूज क्या आ जाएंगी इसके लिए, जीरो आ जाएंगी। ठीक है, अब यहाँ पे this will be equals to क्या हो जाएगा हमारा एट स्क्वायर यूनिट्स के। ठीक है, ये हमारा एट स्क्वायर यूनिट्स के हो जाएगा, और प्लस ये हमारा किस में होगा, मॉड में होगा, क्योंकि इसकी वैल्यू किस में आएगी, मॉड में आएगी। ठीक है, डिटर्मिनेंट की वैल्यू। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, this will be equals to, आप इसको मल्टीप्लाई करो अंदर तो क्या आएगा हमारा, mod of two into four will be eight, यहाँ पे क्या जाएगा हमारा, this will be eight.
Eight minus two k, eight minus two k equals to eight, ठीक है। अब यहाँ से दो केस अराइज होते हैं, मॉड से अगर इसकी वैल्यू निकलेगी तो या तो वो पॉजिटिव, मॉड से वैल्यू क्या होगी, इसके अंदर की वैल्यू पॉजिटिव निगेटिव कुछ भी हो सकती है, ठीक है। तो पहले केस वन के लिए हम देखते हैं, पॉजिटिव वैल्यू इसकी लेंगे तो यहाँ पे क्या आएगा, eight minus two k equals to eight, तो यहाँ से एट और एट कैंसिल हो जाएगा तो के की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारी, जीरो आ जाएगी, ठीक है। केस टू के लिए अगर हम इसकी निगेटिव वैल्यू लेके देखें तो केस टू में हमारा क्या आएगा, minus eight plus two k is equals to eight, ठीक है। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, two k equals to minus eight plus eight, ठीक है। ये माइनस एट इधर जाएगा तो प्लस एट हो जाएगा और eight plus eight will be sixteen, ठीक है। Eight plus eight will be sixteen. अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, के की वैल्यू क्या आ जाएगी, this will be equals to eight, तो के की वैल्यू या तो जीरो आएगी या तो एट आएगी इसके लिए। तो हमारा आंसर क्या होगा, हमारा आंसर होगा के की वैल्यू हमें फाइंड करनी थी, वो जीरो होगी या फिर एट होगी। तो ये क्या हो गया हमारा, इसका सॉल्यूशन आ गया, ठीक है। तो इन दोनों के की वैल्यू के लिए ये हमारा एरिया क्या आएगा, फोर स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।